हलो गाइज वाट्स अब काफी टाइम बाद मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आ हूँ आज हम चलेंगे विलेज शामपूर जहां हम देखेंगे कैसे गन्य से गुड को बनाया जाता है तो चलो देखते हैं कैसे बनता है गन्य से गुड तो फाइनली हम पहुंच चु गुड बनाया जाता है यह दिखिए कि इतना अच्छा ग्रीच है चलो तुना वे सुछे हैं यह हमारे भाया जी मशीन में गन्य डाल देए हैं इस मशीन में दो रोटेटिंग से लेंडर लगे हुए हैं जिसके भी गन्या डाला जा रहा है और वो दोनों से लेंडर गन्य क कंप्रेस करके रस निकल देए हैं जो रस होता है वो नीचे से निकल कर एक बड़ी से टब में जा रहा है चलो मैं आपको टब दिखा देता हूँ यह देखिए यहां पर यह रस सारा इखठा हो रहा है इसके बाद इस रस को यहां पर डिफरेंट प्रोसेस से गुजरना पड़ता है यहां पर फोर बड़े-बड़े टब हैं जहां पर गन्या के रस को डिफरेंट प्रोसेस से गुजरना पड़ता है इसके रीचे गन्या क जैसे जैसे रख गरम होता है जब तक हम लिए जब का सीं को जोचेतर में डाला जयाता है और फिर जाता है ले नोगिए नहीं होता है है लोग तैया तो से निकल रहा है, जिसके बाद इसको ये बड़े से फर्स में जाला दिया जाता है, ताज इसको ठंदा किया जाए, ये हमारे भीयाजी इसको अच्छे से इतार रहे हैं, ये लिखते है, बिल्कुल लाल कलर का फ्रेश कूर, अभी ये लिकूर फॉर्म में है, इसको थोड़ी जेर तक ये जम जाएगा जैते ही ठंदा होगा, तो और इसको पीसिज में डिवाइड किया जाएगा फिर फाइनली, वो दिखिए ओ भाहिया जी तीसरे टब से चोथे टब में इसको डाल गए है, रसको ऐसे डाल तो इसको इसको डिशन डिशन पर से ज़जरना पड़ता ह अब ये गुड़ थोड़ा सा घंडा हो गया है, अब भाहिया जी इसको अच्छे से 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 कर रहे हैं, प्रॉपर लेयर बिशा रहे हैं ता जो गुड़ कार्थे समें दिक्कत ना है